Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो, मैं आशा करती हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हाजिर हो चुके होंगे इस प्यारी सी सेशन में, इस प्यारी सी वीडियो में, जहां मैं आज आप सभी के लिए लेकर आई हूं। आप जैसा कि जानते ही हैं कि हमारा चैप्टर हमने नाइन्थ क्लास में स्टार्ट किया है, खाद्य संसाधनों में सुधार, एंड फाइनली ये चैप्टर हमारा बहुत ही अच्छे से कंप्लीट हो चुका है, जहां मैंने आप सबका हर एक सेक्शन इसमें करवा दिया है। सो, अब पॉइंट उठकर ये आता है कि मैम आपने अगर चैप्टर हमें अच्छे से करा दिया, सो चैप्टर के बीच के क्वेश्चंस भी तो होने चाहिए। जी हाँ, बिल्कुल होने चाहिए, और इसीलिए आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पाठ्यगत प्रश्न, यानी कि चैप्टर के बीच में बेटा जितने भी क्वेश्चंस हैं ना वो सभी वन बाय वन करके आज हम देखने जा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का सेशन। तो पहले ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा बेटा, पहले ही वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहले तो मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि अगर आप first time Magnet Brains Hindi medium channel से जुड़े हैं तो हमारे चैनल पर कौन-कौन सी चीज़ें आपको अवेलेबल मिल जाएंगी। सो बहुत ध्यान से सुनिएगा बेटा, यदि आप क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में हैं so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस बेटा नहीं करना है और ना ही किसी तरह की कोई पेमेंट करनी है, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम पांच स्टेट बोर्ड कवर करते हैं, जैसे UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board and very important बेटा इन पांच में से किसी भी स्टेट से अगर आप हैं सो यस आप हमारे चैनल से अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। अब स्टूडेंट्स बोलते हैं कि मैम जो भी आप चीज़ें पढ़ाते हैं इनके नोट्स हमें कहाँ से मिलेंगे। सो बेटा चाहे आप क्लास नाइन्थ में हो, टेंथ में हो या आप किसी भी क्लास में हो, सभी के जो नोट्स के लिंक है ना वो नीचे मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप ई नोट्स और ई बुक दोनों ही चीज़ें अच्छे से कवर कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की, चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। खाद्य संसाधनों में सुधार, इसके पाठ्यगत प्रश्न मैं करने जा रही हूँ इसकी स्टार्टिंग। ये रहा पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, और इसे स्टार्ट करने के पहले एक छोटी सी बात मुझे आप सबसे करनी है। चैप्टर के चाहे बीच के क्वेश्चन हो, चाहे वो चैप्टर के लास्ट के NCERT सॉल्यूशन हो, या फिर मैं जो आपको एमआईक्यूज कराती हूँ भले ही वो भी क्यों ना हो, कोई भी सेक्शन बेटा आप अगर कवर करते हो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैम ये क्वेश्चंस हमसे कैसे बनेंगे, कैसे हम इसके आंसर्स लिख पाएंगे जब आपको चैप्टर अच्छे से क्लियर होगा। समझ पा रहे हो? मुझे एक बात बताओ, जब आपका बेस ही स्ट्रांग नहीं होगा तो चैप्टर में क्वेश्चंस के आंसर आप कैसे दे सकोगे। सो यदि किसी भी क्वेश्चन का आंसर आप देना चाहते हैं सो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उस क्वेश्चन आ, में जितनी भी चीज़ें जो हैं अच्छे से पहले चैप्टर को पढ़ लो ताकि क्वेश्चन कुछ भी आए, चाहे डायरेक्टली आए, घुमा कर आए, तो आप उनके आंसर्स दे सको। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने। अच्छा देखो, क्वेश्चन की लैंग्वेज जानो, बड़ा सिंपल सा प्यारा सा साधारण सा क्वेश्चन है कि अनाज, दाल, फल तथा सब्जियों से हमें क्या प्राप्त होता है। मुझे एक बात बताओ, आप दिन भर में ये चीज़ें तो खाते ही रहते हैं, चाहे वो अनाज हो, चाहे वो दाल हो, चाहे वो कोई फ्रूट हो या कोई भी सब्जी क्यों ना हो, ये हम किसी ना किसी फॉर्म में, किसी ना किसी रूप में, जैसे दाल, फल, सब्जियां और अनाज तो हम खाते ही रहते हैं। भाई हम अपना पेट भरने के लिए इन सब चीज़ों, ये सब चीज़ें तो नेसेसरी ही होती हैं, है ना। सो, अब एक पॉइंट यहाँ पर उठता है कि इनसे हमें प्राप्त क्या होता है। बिना प्राप्त हुए तो बेटा आप ये सब चीज़ें नहीं खा रहे होंगे। हमें हमारे बड़े बचपन से एक ही चीज़ बोलते हैं कि सब्जियां खाया करो बेटा, दाल, चावल, रोटी, सब्जी ये सब खाया करो, फ्रूट्स खाया करो, ड्राई फ्रूट्स लिया करो, सारी चीज़ें हमें बोली जाती है, बिल्कुल नहीं बोली जाती, बिल्कुल गलत नहीं बोली जाती, वो सही बोला जाता है। उसके पीछे रीज़न, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा बेटा आवश्यक होते हैं। क्या कहा मैंने कि ये हमारे शरीर के लिए पता है कैसे होते हैं, बहुत ज़्यादा आवश्यक होते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं। जब ये सारी चीज़ें हमारे बॉडी में पहुंचती हैं तो हमें किसी भी चीज़ की कमी नहीं होती है, क्योंकि इन्हीं सब चीज़ों से हमारे बॉडी में वो चीज़ मिलती है जो ज़िंदा रहने के लिए चाहिए। चाहे वो कार्बोहाइड्रेट हो तो हमें एनर्जी मिल जाएगी, चाहे वो फैट हो तो भी हमें भले ही डबल एनर्जी मिले लेकिन एनर्जी मिलती है, फैट से भी डबल एनर्जी मिलती है, है ना। कार्बोहाइड्रेट केवल एनर्जी, फैट डबल एनर्जी और प्रोटीन हमारे बॉडी के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सो ओवरऑल देखें तो हमारे बॉडी में ये सब चीज़ें पहुंचनी चाहिए जो इनके फॉर्म में पहुंचती है। अब बात ऐसी है कि कौन सी चीज़ हमें क्या दे रही है, सो ध्यान से सुनो। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अनाज से हमें क्या मिलता है। सो भैया कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है और इसके अलावा वे ऊर्जा के एक समृद्ध स्रोत होते हैं। बिल्कुल सही कहा है, है ना। हमने क्या देखा कि अनाज से हमें क्या मिलता है, सो कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। इसके अलावा वे ऊर्जा के एक समृद्ध स्रोत है, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट बेटा बॉडी में हमें क्या देता है, एनर्जी देता है। अगर हम कार्बोहाइड्रेट से बनी कोई भी चीज़ खाते हैं सो हमारे शरीर में ऊर्जा बनी रहती है। जो आप सुबह उठते हैं स्कूल जाने के लिए, फिर आप प्रॉपर तैयार वैयार होकर स्कूल जाते हैं, अपनी सारी क्लासेस अटेंड करते हैं और उसके बाद आप घर आते हैं, अपनी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं, मतलब मल्टीपल चीज़ें करते हैं आप। तो ये सब करने के लिए बॉडी में एनर्जी चाहिए और एनर्जी किसके फॉर्म में मिलेगी भाई, कार्बोहाइड्रेट के। सो अनाज से हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है और इसके अलावा वे ऊर्जा के एक समृद्ध स्रोत होते हैं।
अच्छा, दाल से हमें क्या मिलता है? सो वेरी इंपॉर्टेंट, दाल से हमें क्या मिलता है? प्रोटीन मिलता है। दाल हमें क्या देती है? प्रोटीन। वहीं फल और सब्जियों में विटामिन और खनिज तथा कुछ मात्रा में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा भी प्राप्त होते हैं। सो ओवरऑल देखा जाए तो चाहे वो अनाज हो, दाल हो, फल हो, सब्जियां हो, इन सारी चीज़ों को खाने से हमारे शरीर में क्या-क्या चीज़ें प्राप्त होती हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट या जिसे हिंदी में हम वसा कहते हैं, थोड़ी मात्रा में खनिज, ये सारी चीज़ें हमें मिलती ही हैं। कोई कंफ्यूजन, कोई समस्या? चलिए, सो ये था हमारे सामने एक प्यारा सा क्वेश्चन जो मैंने आपको थोड़ा सा क्या किया है, एक्सप्लेन किया है। नाउ सेकंड क्वेश्चन की तरफ आते हैं बेटा अब हम, और अब हम जानते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन को। एक चीज़ और, ये हमारा फर्स्ट था, वापस से फर्स्ट इसलिए लिखा है क्योंकि पेज नंबर चेंज हुए हैं, सो कंफ्यूज नहीं होना है। सो क्वेश्चन अगला हमसे क्या कहता है, जैविक तथा अजैविक कारक किस प्रकार फसल उत्पादन को प्रभावित करते हैं यानी कि अफेक्ट करते हैं। हमने ये तो जान लिया कि हम जिन जिन चीज़ों को लेकर बात कर रहे थे, चाहे अनाज हो, चाहे फल हो, चाहे सब्जियां हो, दाल हो, इन सारी चीज़ों को खाने से हमारे बॉडी में न्यूट्रिएंट्स पहुंच रहे हैं, पोषक तत्व पहुंच रहे हैं, जो बेसिकली बेटा हमारे लिए क्या है, बहुत ज़्यादा आवश्यक है। सेकेंड पॉइंट अब बेटा यहाँ ये उठकर आता है कि जो कुछ, जैसे अगर हम बात करते हैं किसको लेकर, फसल के उत्पादन को लेकर, सो हमारी जो फसलें होती हैं, हमारी जो क्रॉप्स होती हैं, इनको ना कुछ जैविक कारक प्रभावित करते हैं और कुछ अजैविक कारक प्रभावित करते हैं। आपने इंग्लिश में कभी सुना होगा, जब मैंने चैप्टर एक्सप्लेन किया था तो वहां पर बोला था एक तो बायोटिक फैक्टर होता है और एक होता है एबायोटिक फैक्टर। ये दोनों ही इसे क्या करते हैं, अफेक्ट यानी कि प्रभावित करते हैं। लेकिन एक पॉइंट यहाँ उठकर ये आता है कि मैम कैसे कैसे ये इसे अफेक्ट करते हैं, दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको बताती हूँ जैविक तथा अजैविक कारक किस प्रकार हमारी फसल उत्पादन को प्रभावित करते हैं, और करते तो हैं किसी न किसी रूप में, और वो रूप भी क्या है अभी हम जानते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, एक साइड हमें एक स्थिति दिख रही है जो कैसी है भाई, सूखे की स्थिति है, है ना, सूखा दिखाई दे रहा है। और यहाँ हम देख पा रहे हैं कि भाई ये तो बिल्कुल बाढ़ की स्थिति है, हमारी फसल जो है वो पूरी तरह से पानी में क्या है, डूबी हुई है, खराब हो चुकी है। सो अब पॉइंट उठता है कि मैम ये क्यों आप हमें बता रहे हो, क्योंकि मैं आपको जैविक और अजैविक कारक बता रही हूँ। ये अजैविक कारण के कारक के कारण ऐसा होता है, मतलब क्या, तो सुनो, सबसे पहले जैविक कारक क्या होते हैं, जैसे रोग हो गए, कीट हो गए, निमेटोड हो गया, इसके कारण फसल उत्पादन कम हो जाता है। मुझे एक बात बताओ, आपके घर में कोई खाना आपने बनाया है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप शाम को आते हो या फिर आप मान लो कल नेक्स्ट डे देखते हो, तो अगर उसमें कुछ आपको कीड़े मकोड़े दिखाई देते हैं, बाई चांस वो सब्ज़ी ख़राब हो जाती है, उसमें आपको कुछ कीड़े दिखाई देने लगते हैं, तो क्या आप उसे खाओगे? नहीं खाओगे ना, क्योंकि हमारे घर में जो फूड बनता है उसका जीवन काल बहुत लंबा नहीं होता है कि हमने सब्ज़ी बनाई है हम उसे दस दिन तक आराम से खाते खाते चलेंगे, तो वो पॉसिबल नहीं है, उसका एक जीवन काल होता है। सो वैसे ही अगर मैं फसलों की बात करूँ, अगर इनका ध्यान अच्छे से नहीं रखा जाए, जैसे मान लो वो सब्ज़ी अगर हम फ्रिज में रखते हैं तो शायद अगले दिन तक वो ख़राब नहीं होती, लेकिन हमने उसे बाहर ऐसे खुले में रखा तो फिर वो ख़राब हो गई, वहीं हम फ्रिज में रखते तो नहीं होती। तो हमारी फसलों के साथ भी ऐसा होता है। जब फसलों का उत्पादन होता है तो उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है, नहीं रखोगे ना तो कुछ जैविक कारक होते हैं बेटा जो हमारी फसलों को खराब कर देते हैं। सो जैविक कारक जैसे रोग लग जाना, कीट लग जाना तथा निमेटोड के कारण फसल उत्पादन कम हो सकता है। कीड़े हमारी फसल को खाकर नुकसान पहुंचाते हैं और खरपतवार पोषक तत्वों तथा प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं। स्पर्धा बोले तो कंपटीशन करते हैं। हमने देखा ये कुछ कीड़े हैं जो बेसिकली हमारे क्रॉप को खाते हैं और फिर उसे नुकसान पहुंचाते हैं, और जो लास्ट में फिर हमें रिजल्ट मिलना होगा ना जिन भी क्रॉप्स का, वो रिजल्ट या उस फसल का उत्पादन वैसे नहीं हो पाएगा और ऑब्वियसली फिर हानि होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि वहाँ पर खरपतवार पोषक तत्वों तथा प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं। खरपतवार मतलब कुछ ऐसे अवांछित पौधे होते हैं जो हमारी फसलों के साथ साथ ग्रो करना स्टार्ट कर जाते हैं। ये इतना तेजी से ग्रो करते हैं कि हमारी फसल के जितने भी पोषक तत्व होते हैं ना बेटा, ये उसे खींच लेते हैं और ये ग्रो करना स्टार्ट करते हैं, उनका प्लेस भी ले लेते हैं, जिसके कारण हमारी फसल के उत्पादन में प्रॉब्लम होती है। सो खरपतवार पोषक तत्वों तथा प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं, जिससे फसलों की वृद्धि ऑब्वियसली क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो क्या आपको ये पूरी कहानी समझ में आई, हाँ या ना? अब बात आती है अजैविक कारक, जैसे सूखा, क्षारता, जलाक्रांति, गर्मी तथा ठंड भी फसल उत्पादन को प्रभावित करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कभी-कभी सूखे और बाढ़ का फसल पर का भी काफी प्रभाव पड़ता है और फसल जो है वो नष्ट हो जाती है। अब मान लीजिए, वैसे भी आप सभी जानते हैं कि हमारे यहाँ की जो कृषि होती है वो कैसी होती है, मौसम पर संबंधित होती है। हमारे यहाँ पर जो फसल का उत्पादन होता है वो वेदर के अकॉर्डिंग, सीज़न के अकॉर्डिंग होता है। क्यों होता है? क्योंकि हमारे यहाँ गर्मी के फसल, गर्मी के मौसम में अलग तरीके के क्रॉप को प्रोड्यूस किया जाता है। हमारे यहाँ सर्दी के मौसम में अलग तरीके की क्रॉप को प्रोड्यूस किया जाता है और बरसात में अलग फसल का उत्पादन होता है। सो, हम अपनी फसलों के उत्पादन के लिए किस पर निर्भर हुए भाई? मौसम पर निर्भर हुए, राइट? क्या ये बात क्लियर हुई? ओके।
सो, हमने क्या जाना, अब मान लो भाई ये एक ऐसी चीज़ें हैं जिस पर हमें, हम ऐसा नहीं बोल सकते हैं कि भाई मौसम संबंधी है, इस बार पानी गिरेगा, हाँ अच्छा पानी गिरेगा, हमारी फसल इतना जितना पानी चाहती है उसे उतना पानी मिल जाएगा। ये अगर आप सोचते हैं तो बहुत अच्छा सोचते हैं, लेकिन एक और स्थिति हो सकती है कि मौसम पर हमारा कंट्रोल तो नहीं है भाई, हो सकता है इतनी वर्षा हो, इतनी बारिश हो कि बाढ़ ही आ जाए, या ये भी हो सकता है कि बारिश होए ही ना, मतलब कई सालों तक लगातार बारिश ना होने की वजह से भी कई बार किसकी स्थिति आ जाती है, सूखे की स्थिति आ जाती है। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? चलिए, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे, अच्छे से समझ में आ गए होंगे। सो जैविक तथा अजैविक कारक किस प्रकार फसल उत्पादन को प्रभावित करते हैं, तो हमने जान लिया है कि भाई जो जैविक कारक होते हैं वो कीट या फिर कीड़े जैसे चीज़ें होती हैं या रोग लगने के कारण हमारी फसल के उत्पादन में कमी कर देते हैं, और वहीं कुछ अजैविक कारक होते हैं जैसे बाढ़ आ जाना, सूखा होना, अत्यधिक गर्मी होना, मल्टीपल चीज़ें होती हैं जिसके कारण हमारे जो फसलें हैं जैसे उसका उत्पादन होना चाहिए वैसे वो नहीं हो पाता। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं अब हम। सो, ये है हमारा अगला क्वेश्चन। ओके, चलिए, फसल सुधार के लिए ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण क्या है? जब मैंने ये चैप्टर पढ़ाया था तो मुझे बड़े ही अच्छे से याद है कि एंड में ये सेक्शन आया था। सो बेटा ध्यान से सुनेंगे, फसल सुधार के लिए ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण क्या है। सबसे पहले तो दो चीजों को ध्यान रखना है, चारे वाली फसलों के लिए लंबी तथा सघन शाखाओं वाली फसलें। क्या बोला है हमने, देखा फसल सुधार के लिए ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण है चारे वाले फसलों के लिए लंबी तथा सघन शाखाओं वाली फसलें। दूसरा है अनाज के लिए बौने पौधे होना चाहिए। ये दो हैं फसल सुधार के लिए ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण। उम्मीद करती हूँ कि आप इसे याद करेंगे, आपको ये चीजें लर्न हो जाएंगी। ओके, नाउ नेक्स्ट आते हैं इसी के साथ हमारी अगली कहानी, अगला क्वेश्चन जो हमसे कह रहा है कि भाई वृहत पोषक क्या होते हैं, वृहत पोषक क्या होते हैं और इन्हें वृहत पोषक क्यों कहा जाता है। चलो मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको एक्सप्लेन करती हूँ, कुछ चीज़ें आपको बताती हूँ। और वो चीज़ें क्या है बेटा, देखो सबसे पहला पॉइंट तो ये कि जो पौधे होते हैं उन्हें भी सरवाइव करने के लिए क्या चाहिए होता है, खाना चाहिए होता है। पौधों को भी सरवाइव करने के लिए, ग्रो करने के लिए इनकी भी तो ग्रोथ होनी चाहिए। सो इन्हें भी क्या चाहिए होता है बेटा, खाना चाहिए होता है पौधों को। अच्छा, जब इन्हें खाना मिलेगा सो वो ऐसा थोड़ी ना कि फास्ट फूड खा रहे, नहीं भाई, इनके भोजन में क्या होना चाहिए या इनके पास क्या होना चाहिए, पोषक तत्व होने चाहिए। अगर इनके पास पोषक तत्व नहीं होंगे या मैं ऐसा कहूँ न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी, सो जैसे एक प्लांट को ग्रो करना चाहिए वो वैसे ग्रो नहीं कर पाएगा। तो मैंने आपको क्या बोला, किसी भी प्लांट को अगर ग्रो करना है, किसी भी पौधे को अगर ग्रो करना है तो उसके पास पोषक तत्व होने चाहिए। मैम ये पोषक तत्व जो है उसे ज़्यादा मात्रा में चाहिए या कम, बस इसी को जो है दो पार्ट में डिवाइड करके रखा है। और वो दो पार्ट कौन कौन से हैं बेटा? सो एक तो होता है वृहत और एक क्या होता है सूक्ष्म। क्या कहा मैंने आप सभी से कि एक होता है वृहत पोषक तत्व और भाई एक क्या होता है, सो वो होता है सूक्ष्म पोषक तत्व। क्या आप सबको ये बात समझ में आई? एक होता है वृहत पोषक तत्व और एक होता है सूक्ष्म पोषक तत्व। सो वृहत पोषक तत्व क्या होता है, जहां पर प्लांट्स को जो न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक जो है वो ज्यादा मात्रा में चाहिए होते हैं, है ना, मतलब ये उनको चाहिए होते हैं, ये उनके लिए कैसे होते हैं बेटा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। यानी ये वो पोषक तत्व हैं जो उनके लिए कैसे होने चाहिए, बहुत ही ज्यादा इम्पॉर्टेंट होने चाहिए। और वहीं अगर मैं बात करती हूँ सूक्ष्म पोषक तत्व की, तो ये भी इनके लिए महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन कितनी मात्रा में बेटा, कम मात्रा में। मतलब महत्वपूर्ण तो होते हैं लेकिन इनकी मात्रा उनमें थोड़ी थोड़ी सी होनी चाहिए, मतलब इसीलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं, सूक्ष्म पोषक तत्व। वृहद पोषक तत्व और सूक्ष्म पोषक तत्व को समझने के लिए आप ऐसे समझ सकते हो कि कुछ पोषक तत्व प्लांट्स को चाहिए ही चाहिए होते हैं। जैसे क्या होते हैं, आपने नाम सुना होगा भाई एनपीके का, है ना, किसका नाम सुना होगा, एनपीके, जो कि क्या होता है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। सो ये कुछ ऐसे पोषक तत्व हैं जो सॉइल में, मिट्टी में प्रेजेंट होते हैं और एक प्लांट को ग्रो करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ कुछ सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं जो थोड़ी-थोड़ी मात्रा में प्लांट्स को चाहिए होते हैं ताकि वो क्या कर सके, ग्रो कर सके। ओके, तो चलिए, खैर हमसे अभी इतना नहीं, हमसे केवल इतना पूछा है कि बता दो कि वृहद पोषक तत्व क्या होते हैं। सो वृहद पोषक तत्व की बात करें, वृहद पोषक उन पोषक तत्वों को कहते हैं जो पौधों की वृद्धि तथा विकास के लिए अधिक मात्रा में आवश्यक होते हैं। चूंकि इनकी बड़ी मात्रा में आवश्यकता होती है इसलिए वृहद पोषक कहलाते हैं। और पौधों द्वारा आवश्यक छह पोषक तत्व जो है वो वृहद की कैटेगरी में आते हैं। उनमें क्या होता है, तीन तो सबसे टॉप पर होते हैं, ये हमें बेटा बचपन से पढ़ाया जा रहा है। और वो कौन से होते हैं, सो भैया वो होते हैं एनपीके। एनपीके बोले तो नाइट्रोजन, और क्या होता है फास्फोरस, के बोले तो पोटेशियम। इसके अलावा भाई अगर मैं आपसे बोलूं जैसे कैल्शियम भी इंपॉर्टेंट होता है, मैग्नीशियम भी इसमें वृहत रूप में होता है, साथ ही साथ सल्फर भी इसमें कैसा होना चाहिए, वृहत पोषक तत्व की कैटेगरी में ये भी आते हैं। क्लियर? तो भाई अगर एक प्लांट को अच्छे से ग्रो करना है तो इन पोषक तत्वों की वजह से ज्यादा मात्रा में क्या होती है बेटा, आवश्यकता होती है।
सो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये सारी मेरी जो बात है वो आपके कान तक अच्छे से पहुँच गई होगी। चलिए, और हाँ, हमारे बॉडी में भी ऐसा होता है, कुछ पोषक तत्व जो हैं वो ज़्यादा मात्रा में चाहिए होते हैं और कुछ जो है चाहिए वो भी होते हैं, लेकिन वो थोड़ी-थोड़ी मात्रा में हमारे शरीर में पहुंचते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। भाई पौधे अपना पोषक कैसे प्राप्त करते हैं, पौधों को कैसे वो पोषक मिलते हैं या पौधे अपने पोषक को कैसे प्राप्त करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट लाइन। अच्छा यहाँ से सुनो, पौधे अपना पोषक जो है किन किन माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं? तो भाई पानी एक माध्यम है, वेरी इंपॉर्टेंट, जल के थ्रू, वायु के माध्यम से और मिट्टी से ये प्राप्त करते हैं। पोषक तत्व का मुख्य स्रोत जो होता है, मेन सोर्स जो होता है ना बेटा, वो क्या होता है? सॉइल होता है। इसका जो मेन सोर्स होता है वो सॉइल होता है। तेरह पोषक पदार्थ मिट्टी से प्राप्त होते हैं तथा शेष तीन पोषक तत्व जो होते हैं कार्बन, ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन, ये हमारे एयर और वाटर से प्राप्त होते हैं। कहाँ से? हमारे एयर से और वाटर से। जैसे पानी की बात करें, <laughs> ये तो खुद हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का क्या होता है, मिक्सअप होता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, पानी बनाते हैं। ठीक है, तो हमने देखा कि पौधे अपना पोषक तत्व जो है कैसे प्राप्त कर सकते होंगे। इमेजिन करो पौधों को अगर हम देखें किसमें जो है पौधे रहते किसमें हैं, मिट्टी के अंदर रहते हैं। तो हमारे जो किसान होते हैं जब भी वो किसी फसल का भी उत्पादन करते हैं या एक पौधा जब ग्रो भी होता है तो उसकी स्टार्टिंग बीज कहाँ रहते हैं, मिट्टी के अंदर ही रहते हैं। सो मिट्टी में अगर पोषक तत्व सही मात्रा में सही क्वांटिटी में होंगे ना, सो वो अच्छे तरीके से क्या कर जाएगा बेटा, ग्रो कर जाएगा। और अगर वो पोषक तत्व उसमें सही क्वांटिटी में सही मात्रा में नहीं होंगे ना, तो वो ग्रो ही नहीं कर पाएगा, और अगर करेगा तो बड़ा स्लोली करेगा और जैसा होना चाहिए वैसा वो नहीं होगा। इसीलिए हमारे किसान क्या करते हैं, जब भी किसी फसल का उत्पादन करते हैं तो उनके दिमाग में पहले से ही चीज़ें सेट होती हैं। वो मिट्टी को पहले तो अच्छे से चेक करते हैं। अगर उन्हें लगता है, भाई वो फार्मर्स उनको समझ में आ जाता है, उनको लगता है कि इसमें पोषक तत्वों की कमी है, है ना, पूरी जांच पड़ताल करने के बाद अच्छे से, तो वो वहाँ पर खाद का या फिर कुछ, कुछ किसान जो है वो उर्वरक का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए खाद उर्वरक से रिलेटेड अभी क्वेश्चन आगे मिलेगा आपको। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आए बेटा। भाई यहाँ तक के जितने भी क्वेश्चन मैंने आप सभी को बताए हैं, जल्दी से पहले तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो, वो सब आपको क्लियर हो गए। यहाँ तक जितने भी क्वेश्चन मैंने आप सभी को अभी बताए वो सब आपके दिमाग में बैठ गए हैं ना, ये मुझे बता दो। और इन केस बेटा किसी भी सेक्शन में डाउट है तो फिर वो भी मुझे बता देना, मैं कमेंट सेक्शन में उसका रिप्लाई दे दूंगी।
नाउ नेक्स्ट आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। मिट्टी की उर्वरता को बनाए रखने के लिए खाद तथा उर्वरक के उपयोग की तुलना कीजिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई मिट्टी में अगर पोषक तत्वों की कमी होती है सो हमारे किसान किसका यूज़ करते हैं, खाद का और उर्वरक का। अब मोस्टली स्टूडेंट ये मैन्योर और फर्टिलाइजर्स में ही कंफ्यूज होते हुए चलते हैं, उन वो बड़े उनको कंफ्यूजन होती है कि मैम ये दोनों चीज़ हैं क्या। सो बेटा बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, मैन्योर और जो फर्टिलाइजर्स होते हैं दोनों में थोड़ा डिफरेंस होता है। दोनों मिट्टी की उर्वरता के लिए ही होते हैं। कुछ किसान खाद को बनाते हैं नेचुरली प्राकृतिक तरीके से, और कुछ किसान जो होते हैं वो मार्केट से उर्वरक फर्टिलाइजर्स खरीद के लेके आते हैं, जिनमें तरह तरह के कुछ केमिकल्स जो हैं रसायनों का प्रयोग किया जाता है। लेकिन मैम फिर दोनों में से बेस्ट क्या है? देखो अगर हम उर्वरक की बात करें, फर्स्ट ऑफ ऑल जो खाद है वो तो नेचुरली बनता है तो वो तो अच्छा है ही, लेकिन वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, उसको बनाने में समय लगता है। वहीं अगर हम उर्वरक की बात करें उसमें कई सारे रसायनों का प्रयोग किया जाता है जो कहीं ना कहीं एक पॉल्यूशन का भी रीज़न होता है, प्रदूषण का भी एक कारण होता है। साथ ही साथ अगर ज़्यादा मात्रा में उर्वरक का प्रयोग करते अगर हमने बेटा सावधानी नहीं बरती ना तो फिर मिट्टी की उर्वरता भी खराब हो जाती है, उसमें कमी आ जाती है और फसल का उत्पादन जैसे होना चाहिए वैसे नहीं हो पाता। तो चलो एक काम करते हैं, दोनों के बारे में जानते हैं जैसा कि हमसे क्वेश्चन में पूछा है। सबसे पहले आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर खाद के लिए मैंने बताया है कुछ ऐसी प्राकृतिक चीज़ें नेचुरली जैसे हमारे घरों का इवन अपशिष्ट भी होता है वो भी आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा। साथ ही साथ पेड़ों की जो शाखाएँ यानी ब्रांचेस गिरती हैं, उनके जो लीव्स होते हैं वो सब इसमें इंक्लूड है, और यही सब आपस में मिलके कुछ दिनों बाद किसमें कन्वर्ट होते हैं, खाद में। इनको पूरे को बनाने की एक पूरी क्या होती है बेटा, प्रोसेस होती है। याद कीजिए मैंने आपको वर्मी कंपोस्ट के बारे में और कंपोस्ट जिसे हम बोलते हैं इसके बारे में पढ़ाया है, मैंने हरी खाद भी आपको बताई है कि ये कैसे हमारे लिए सहायक होती है। और नीचे आपको यहाँ क्या दिखाई दे रहे हैं, उर्वरक जिसे हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजर्स। चलिए शुरुआत करते हैं। खाद जो है ना बेटा, ये मिट्टी को पोषकों तथा कार्बनिक पदार्थों से परिपूर्ण करके उसकी जो उर्वरता है ना उसको बढ़ाने का काम करती है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, कभी खाद के बारे में पूछ लें तो आप इसे वहां पर लिख सकते हो। सो खाद क्या करती है, मिट्टी को पोषक तथा कार्बनिक पदार्थों से परिपूर्ण करके उसकी उर्वरता को बढ़ाती है, क्योंकि ये जंतुओं के अपशिष्ट तथा पौधों के कचरे के अपघटन से तैयार किया जाता है। जो जंतु हैं उनके अपशिष्ट से और जो कचरे होते हैं ना उनके अपघटन से इसे तैयार किया जाता है। वहीं दूसरी ओर अब हम बात करते हैं उर्वरक की। अकार्बनिक यौगिक होते हैं, ये ऑर्गेनिक सब्सटेंस नहीं होते, ये इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं जिसका अधिक उपयोग मिट्टी में रहने वाले सहजीवी सूक्ष्म जीवों के लिए हानिकारक होता है। इसका अत्यधिक उपयोग भी मिट्टी की उर्वरता कम कर देता है, इसलिए उर्वरक का उपयोग अल्पकाल के लिए ही अच्छा माना जाता है। अगर लगातार एक ही भूमि पर, एक ही जगह पर उर्वरक का प्रयोग एक ही फसल के लिए भी किया जा रहा है ना बेटा, तो वो अच्छा नहीं है, क्योंकि इसमें तरह तरह के कई सारे केमिकल्स यूज़ होते हैं। कई सारे केमिकल्स यूज़ होने के कारण ये हमारे मिट्टी की उर्वरता को अगर सही तरीके से इसका प्रयोग ना किया जाए तो उसकी उर्वरता को ख़राब कर देता है, कम कर देता है। तो भाई ये तो किसानों के लिए अच्छा नहीं है। इसीलिए जो हमारे किसान हैं, आज भी कई सारे किसान ऐसे हैं जो खाद ही बनाते हैं नेचुरली, प्राकृतिक रूप से, और उसी का प्रयोग करके बड़ी मात्रा में फसल का उत्पादन करते हैं और उनसे ये मतलब ये चीज़ जो है सक्सेसफुल भी है, काम भी करती है। ठीक है, सो ये डिफरेंस होता है खाद में, इसे इंग्लिश में मैन्योर बोलते हैं और ये इंग्लिश में फर्टिलाइजर कहलाता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं इसी के साथ अगला क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने। सो, हमने क्या देखा, अभी हम यहाँ पे थे, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ गए हैं। आपके सामने ना ये तीन कंडीशन है, आपको इस तीनों कंडीशन को देखकर बेस्ट का बेस्ट बताना है कि इनमें से तीन बेस्ट क्या है और क्यों है। उसके पीछे आपको यहाँ रीजन भी देना है। तो चलिए क्वेश्चन को अच्छे से रीड करते हैं। ऐसे बड़े क्वेश्चन देख के ना तुम लोग घबराया मत करा करो। पहले सबसे बेस्ट क्या है, क्वेश्चन को बहुत अच्छे से रीड करो, तीन बार चार बार, जब उसकी लैंग्वेज समझ में आ जाए ना तभी आंसर देना। कभी कभी ऐसा होता है कि हमें क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ में नहीं आती और हम आंसर रटने लग जाते हैं। क्यों रटना है, पहले उसकी भाषा समझो, हो सकता है आंसर तुम खुद से लिखना स्टार्ट कर दो। हम्म तो ध्यान से सुनो कि निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति में सबसे अधिक लाभ होगा और भाई क्यों होगा, किस लिए होगा। किसान उच्च कोटि के बीज का उपयोग करें, सिंचाई ना करें अथवा उर्वरक का उपयोग ना करें। ये क्या बोला जा रहा है, आपको बात समझ में आ रही है? निम्न में से कौन सी परिस्थिति में सबसे ज्यादा लाभ होगा? ये तीन तरीके की सिचुएशन है, तीन तरीके की परिस्थिति आपको भी मैंने बताया था ना। आपको इन तीनों को देख के बताना है इनमें से क्या बेस्ट है ये स्थिति को देखकर और क्यों इसका प्रयोग करना चाहिए। किसान उच्च कोटि के बीज का प्रयोग करे, उपयोग करे, बिल्कुल सही है। सिंचाई ना करे, भाई ये तो थोड़ा सा गड़बड़ है। और उर्वरक का उपयोग ना करे, तो हमने देखा इस वाली कहानी में तो गड़बड़ है। किसान सामान्य बीजों का उपयोग करे, सिंचाई करे तथा उर्वरक का उपयोग करे। सामान्य बीज, अच्छा एक बात बताओ, अगर सामान्य बीज होगा तो अगर मान लो बाढ़ आई, आंधी आई, तूफान आई, सूखा पड़ गया, कोई भी स्थिति क्यों ना रही, अभी तो हमें उन बीजों का चयन करना चाहिए अच्छी किस्म के बीज, मतलब कौन से बीज जो हर स्थिति में क्या कर सके, सरवाइव कर सके। सो सामान्य बीज कैसे कर पाएंगे?
थर्ड कंडीशन पे आओ फिर, किसान अच्छी किस्म के बीजों का उपयोग करे, सिंचाई करे, उर्वरक का उपयोग करे तथा फसल सुरक्षा की विधि अपनाए। बिल्कुल सही कहा है। इन तीनों में से सबसे बेस्ट क्या होगा? ये थर्ड वाला होगा। तो भाई हमने क्या देखा कि किसानों का अच्छी किस्म के बीजों का उपयोग करने, सिंचाई करने, उर्वरक का उपयोग करने तथा फसल सुरक्षा की विधि अपनाने से सबसे ज्यादा लाभ होगा। यानी तीनों में से बेटा जो बेस्ट कंडीशन है ना वो कौन सी है? थर्ड वाली। लेकिन एक पॉइंट उठता है कि मैम क्यों, एक पॉइंट उठता है बेटा यहाँ पर कि क्यों। देखो भाई रीजन है उसके पीछे। पहली बात तो क्या क्या चीजें बोली गई हैं, किसानों का अच्छी किस्म के बीजों का उपयोग करना ताकि हर स्थिति में वो सरवाइव कर जाए, सिंचाई करना, भाई सिंचाई नहीं करोगे पानी नहीं मिलेगा तो फसलें कैसे ग्रो कर पाएंगी। एक बात बताओ, तुम बिना पानी के जिंदा रह सकते हो? नहीं ना, हर थोड़ी देर में तुम्हें क्या चाहिए होता है? पानी। सो इन्हें भी तो पानी देना पड़ेगा, इनके हाथ थोड़ी ना कि इन्हें प्यास लगी है चल के चले जाएंगे और पानी पी के आ जाएंगे। इन्हें पानी देने का फर्ज किसका है? हमारा है। तो हमने क्या देखा, किसानों का अच्छे किस्म के बीजों का प्रयोग करने, सिंचाई करने, उर्वरक का उपयोग करने तथा फसल सुरक्षा की विधियां अपनाने से अधिक क्या होता है? लाभ होगा, है ना। इससे क्या होगा? सबसे अधिक लाभ होगा। चलो, अच्छे किस्म के बीज का प्रयोग करने से कुल फसल उत्पादन बढ़ता है, बिल्कुल बढ़ता है। यदि कोई किसान अच्छे किस्म के बीज का प्रयोग करता है तो बीज अनुकूल परिस्थिति में भी अंकुरित होता है तथा स्वस्थ पौधों का विकास होता है, स्वस्थ पौधे का विकास होता है। मैंने आपको बोला ना, एक ऐसी स्थिति भी क्यों ना आ जाए जहां पर अगर बीज की किस्म अच्छी है तो वो सरवाइव कर जाएगा, चाहे वो बाढ़ हो, आंधी हो, तूफान हो, सूखा आ जाए, है ना। एक उन्नत किस्म के बीज क्या होते हैं? यही तो होते हैं जो हर स्थिति में क्या कर सके, सरवाइव कर सके। ठीक है, उचित सिंचाई पद्धतियां फसलों, फसलों के लिए पानी की उपलब्धता में सुधार लाती हैं, बिल्कुल सही बोला है। सिंचाई की ऐसी पद्धतियां होनी चाहिए जो कहीं ना कहीं इनको ज्यादा मात्रा में पानी प्रवाहित कर सके। तो भाई सिंचाई के तरह तरह के तरीके होंगे, मतलब उसकी पद्धतियां होंगी, तो किसी न किसी रूप में हमारी फसलों को पानी मिलता रहेगा। सो उचित सिंचाई पद्धतियां फसलों के लिए पानी की उपलब्धता में सुधार लाती हैं। उर्वरक पौधों में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम आदि जैसे आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करते हैं और स्वस्थ विकास जो है उसे क्या करते हैं भाई, सुनिश्चित करते हैं। फसल सुरक्षा विधियों में खरपतवार, कीट और संक्रामक कारकों को नियंत्रित करने के लिए विभिन्न तकनीक क्या है यहाँ पर शामिल है। यदि ये सभी आवश्यक उपाय किसान द्वारा अपनाए जाते हैं तो फसल का कुल, कुल उत्पादन बढ़ जाएगा। ठीक है, चलिए तो आगे की तरफ आते हैं। ये वाला भी क्वेश्चन यहाँ पर होता है डन। नाउ मूव करते हैं अब हम अगले क्वेश्चन पे। ये रहा अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने। फसल की सुरक्षा के लिए निरोधक विधियां तथा जैव नियंत्रण क्यों आवश्यक या क्यों अच्छा समझा जाता है? फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रही हूँ कि फसल की सुरक्षा के लिए निरोधक विधियां तथा जैव नियंत्रण को क्यों अच्छा यानी कि बेस्ट समझा जाता है, रीजन क्या है? फसल की सुरक्षा के लिए निरोधक विधियां तथा जैव नियंत्रण अच्छा समझा जाता है क्योंकि रसायनों का अत्यधिक उपयोग पर्यावरणीय समस्याओं को उत्पन्न करता है। बिल्कुल जैविक तरीकों से ना तो फसलों को और ना ही पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। देखो मेरी बात सुनो, अगर हम जैविक तरीकों को अपनाते हैं सो ये हमारे एनवायरनमेंट को भी नुकसान नहीं पहुंचाता है और फसल का उत्पादन भी सही तरीके से अच्छे तरीके से कर देता है। लेकिन जहाँ पर निरोधक विधियाँ आ जाती हैं वहाँ पर ये हमारे एनवायरनमेंट को क्या करता है, पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि इनमें केमिकल्स यानी रसायनों का क्या होता है, प्रयोग होता है। सो फसल की सुरक्षा के लिए निरोधक विधियां तथा जैव नियंत्रण अच्छा समझा जाता है क्योंकि रसायनों का अत्यधिक उपयोग पर्यावरणीय समस्याओं को उत्पन्न करता है। जैविक तरीकों से ना तो फसलों को और ना ही पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। अगला क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने और अगेन हम देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। देखो भाई, आपके एग्जाम में जो पाठ्यगत प्रश्न है ना बेटा, वो क्या काफी सारे हैं, है ना। <laughs> ये मैं एग्जाम कह रही हूँ, आपके बुक के इस चैप्टर में ढेर सारे पाठ्यगत प्रश्न हैं, बट कोई नहीं, ये वीडियो भले ही लंबा बनेगा लेकिन आपके सारे क्वेश्चंस मैं सॉल्व करवाऊंगी। सो भंडारण की प्रक्रिया में कौन से कारक अनाज की हानि के लिए उत्तरदायी हैं, ये आपको बताना है। क्या बोल रहे हैं, भंडारण की जो प्रक्रिया होती है, जो प्रोसेस होती है, इसमें कौन से फैक्टर्स हैं जो अनाज की हानि के लिए उत्तरदायी हैं? भाई दो ही कारक हो सकते हैं। अभी हमने स्टार्टिंग में देखा था, एक तो जैविक कारक होंगे और दूसरा क्या होगा, अजैविक कारक। जैविक कारक और दूसरा क्या होगा, अजैविक कारक। सो भंडारण की प्रक्रिया में निम्न कारक अनाज की हानि के लिए उत्तरदायी हैं। मैम ये भंडारण की प्रक्रिया क्या होती है, सबसे पहले तो इसके बारे में बताइए। सो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है और हमारे यहाँ एक लार्ज स्केल पर जो हमारी पॉपुलेशन 140 करोड़ से भी ज़्यादा की जो आबादी है, इन्हें तरह तरह के जो अनाज जो है वो प्राप्त होते हैं। आज की डेट में हम अगर मार्केट जाते हैं, अगर हम मॉल जाते हैं और अगर हम ग्रॉसरी शॉप में जाते हैं या फिर हम कोई भी चीज़ परचेज़ करने जाते हैं तो हमें पता चलता है कि यार खाने पीने की तो कितनी सारी चीज़ें हैं, है ना। और ये सारी चीज़ें अगर मार्केट में हैं तो इन्हें उगाया भी तो जाता होगा, इनके फसलों का उत्पादन, इन मतलब फसलों का उत्पादन भी तो होता होगा ना, और इन्हें स्टोर करके भी तो रखा जाता होगा। आपने देखा होगा इवन हम हमारे घर में भी कई अनाज ऐसे हैं जिन्हें स्टोर करके रखते हैं पूरे साल के लिए। उनमें सब्जियां, फल ये सब नहीं आते, बल्कि गेहूं, चावल, दाल इस तरीके की चीज़ें आती हैं। अब इन्हें नुकसान ना पहुंचे, हानि ना पहुंचे, तो उसके लिए कुछ फैक्टर्स होते हैं जो एक्चुअली मैंने अफेक्ट कर सकते हैं। सो, भंडारण की प्रक्रिया में निम्न कारक है ना, घर का तो फिर भी चलो ठीक है उतना नहीं होता, लेकिन इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए जो अनाज का भंडारण होता है, सो, भंडारण की प्रक्रिया में निम्न कारक हमारे अनाज को हानि के लिए उत्तरदायी है, हानि पहुंचाने के लिए। एक तो है जैविक कारक और दूसरा है अजैविक कारक। जैविक कारक में कीट, कृंतक, कवक तथा जीवाणु शामिल है और अजैविक कारक में उपयुक्त नमी तथा ताप का क्या होता है, अभाव। सो ये अजैविक कारक है जो भंडारण को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं अनाज के। अगला क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने, ठीक है। पशुओं की नस्ल सुधार के लिए प्रायः कौन सी विधि का उपयोग किया जाता है और फिर क्यों किया जाता है, ध्यान से सुनेंगे। अगर बात करते हैं पशुओं में नस्ल के सुधार के लिए कौन सी विधि का उपयोग किया जाए और क्यों, देखो क्या होती है कि कुछ, जैसा कि आप पहले तो जानते हैं पशु पशुओं की नस्ल सुधार करनी ही क्यों जा रही है, क्योंकि हम अपनी फूड के लिए केवल प्लांट्स पर ही डिपेंड नहीं है, एग्रीकल्चर पर ही डिपेंड नहीं होते हैं, हम एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट भी लेते हैं। यानी कि हमें जो चीज़ें प्राप्त होती हैं वो केवल फसलों से ही नहीं होती, पशुओं से भी कई सारी चीज़ें हम लेते हैं। जैसे कुछ लोग वेजिटेरियन होते हैं और कुछ लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं। अगर मैं बात करूं पशुओं से क्या-क्या मिलता है, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं भाई, मिल्क लेते हैं, है ना, दूध मिलता है हमें गाय से। इसके अलावा मधुमक्खी से हमें शहद मिलता है। कुछ लोग मछलियां भी खाते हैं, है ना, मांस का सेवन करते हैं, मांस खाते हैं, मुर्गी से अंडे प्राप्त होते हैं, मांस प्राप्त होता है। ऐसे कई सारी चीज़ें जिसके लिए हम किस पर डिपेंड होते हैं, एनिमल्स पर डिपेंड होते हैं। इसीलिए मैं मेंशन कर रही हूँ कि भाई एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट भी लेते हैं और प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट भी लेते हैं। सो, पशु, अब क्या होता है कि अब तरह तरह के पशु हैं, इनके नस्ल में सुधार के लिए कुछ विधि होती है, उसका प्रयोग क्यों किया जाता है, उपयोग कौन सी विधि है वो और क्यों किया जाता है, तो सुनो। पशु पशुओं की नस्ल सुधार के लिए प्रायः नस्लों के संकरण का उपयोग किया जाता है। दो अच्छे नस्लों के पशुओं में संकरण कराकर नई उन्नत किस्म की संतति का उत्पादन कराया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए दो अलग नस्लों, जैसे हम बोल सकते हैं विदेशी नस्ल, इसमें क्या आ जाएंगे, जर्सी हो गई, ब्राउन हो गई, स्विस हो गई, और देशी नस्ल जैसे रेड सिंधी हो गई, साहिवाल में संकरण कराने से ऐसी संतति प्राप्त होगी जिसमें दोनों के ही क्या होंगे, एक छह गुण होंगे और रोग प्रतिरोधक क्षमता तथा लंबा दुग्ध स्रावण काल होंगे। अगर ऐसी किसी किस्म को चाहिए तो दो अलग किस्मों का आपस में क्या कराया जाता है, संकरण, जिनमें जो जो क्वालिटीज़ चाहिए, एक में अलग क्वालिटी होगी, एक में अलग क्वालिटी होगी, और हम एक ऐसी क्वालिटी चाह रहे होंगे, एक ऐसी किस्म चाह रहे होंगे जहां पर दोनों की ही गुण जो है मिल जाए। इसीलिए दो अलग उन्नत किस्म का आपस में संकरण कराकर इनके गुण को पाया जाता है। ठीक है। सो पशुओं की नस्ल सुधार के लिए प्राय नस्लों के संकरण विधि का उपयोग किया जाता है। दो अच्छे नस्लों के पशुओं में संकरण कराकर नई उन्नत किस्म की संतति का उत्पादन कराया जाता है। उदाहरण के लिए दो अलग नस्लों, विदेशी नस्ल जैसे जर्सी हो गई, ब्राउन स्विस हो गई, देशी नस्ल जैसे रेड सिंधी हो गई, साहिवाल में संकरण कराने से ऐसी संतति प्राप्त होती है जिनमें दोनों के ही इच्छित गुण होते हैं, है ना। फिर इसमें जो इनकी आ, मतलब अगली इनको संकरण कराने से जो प्राप्त होगी किस्म, उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता भी होगी और उसका लंबा दुग्ध स्रावण काल भी होगा। ठीक है, चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, थोड़ा सा बड़ा है और ये क्वेश्चन ही है, आंसर नहीं है। सो इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, कोई बात नहीं, भले ही बड़ा क्वेश्चन है, हम दो तीन बार रीड करेंगे, हमसे ये क्वेश्चन अच्छे से लर्न हो जाएगा। भाई क्वेश्चन लर्न करेंगे तो आंसर तो ऑटोमेटिकली निकल के आ जाएगा। सो, निम्नलिखित कथन की विवेचना कीजिए। बताओ भाई, यहाँ पर एक कथन दिया है उसको अच्छे से पढ़ो, स्टेटमेंट दिया उसको अच्छे से पढ़ो। ये रुचिकर है कि भारत में कुक्कुट, कुक्कुट बोले तो बेटा क्या, कुक्कुट बोले तो बेटा क्या, मुर्गी, है ना। अल्प रेशे के खाद्य पदार्थों को उच्च पोषकता वाले पशु प्रोटीन आहार में परिवर्तन करने के लिए सबसे अधिक सक्षम है और अल्प रेशे के खाद्य पदार्थ मनुष्य के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। अल्प रेशे वाले जो पदार्थ हैं वो मनुष्य के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। अब हमसे यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि ये रुचिकर है कि भारत में कुक्कुट, है ना, अल्प रेशे के खाद्य पदार्थों को उच्च पोषकता वाले पशु प्रोटीन आहार में परिवर्तन के लिए सबसे ज्यादा सक्षम है और अल्प रेशे के खाद्य पदार्थ जो होते हैं ना बेटा, वो मनुष्य के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं। चलो स्टेटमेंट, इस स्टेटमेंट के बारे में जानते हैं, इस पर हम अपने विचार देखते हैं। सबसे पहले भारत में कुक्कुट अल्प रेशे के खाद्य पदार्थों को उच्च पोषकता वाले पशु प्रोटीन आहार में परिवर्तन के लिए सबसे ज्यादा सक्षम है। मुर्गी पालन की बात करें, क्योंकि कुक्कुट पालन बोले तो मुर्गी पालन, अंडे और चिकन का उत्पादन करने के लिए घरेलू मुर्गियों की संख्या को बढ़ाया जाता है ताकि ज्यादा मात्रा में अंडे प्राप्त हो सके और जो है चिकन भी मिल सके। इसके लिए मुर्गियों को पशु आहार के रूप में मोटा चारा रुसांश दिया जाता है, जो प्राय मुख्यतः कैसे होते हैं, जिनमें रेशे होते हैं। और इस प्रकार रेशेदार आहार, आहार खिलाने से कुक्कुट से अंडे तथा मांस के रूप में अत्यधिक पौष्टिक पौष्टिक भोजन भी क्या होता है, प्राप्त होता है। क्या कहा मैंने आपसे कि इस प्रकार रेशेदार आहार खिलाने से कुक्कुट से अंडे तथा मांस के रूप में अत्यधिक पौष्टिक भोजन जो है वो प्राप्त होता है। तो ये थी स्टेटमेंट की कहानी। नाउ अब आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। तो भाई इस चैप्टर में ना बेटा पशुपालन भी है और इस चैप्टर में एग्रीकल्चर भी है। जब मैंने ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो मैंने आपसे कहा था कि बेटा जब बीच में आप पहुंचोगे तो आपको आ, हो सकता है स्टार्टिंग में या बीच में ऐसा फील हो कि मैम हमें ये चैप्टर क्यों हमारी बुक में ही क्यों है, हमें हमारा तो इससे कोई लेना देना ही नहीं है। अगर हमें पढ़ाना ही है तो भाई बायो के जो मेन हमारे बॉडी पार्ट्स होते हैं, प्लांट्स के बारे में पढ़ा दो, है ना, या फिर इसमें फिजिक्स केमिस्ट्री का कुछ आ जाता है। मैम ये एग्रीकल्चर यहाँ क्या कर रहा है, पशुपालन क्या कर रहा है? बेटा ध्यान से सुनो, अगर एग्रीकल्चर या पशुपालन की भी बात करें ना तो ये भी हमारी चारों तरफ की चीज़ों से ही कनेक्टेड है और आपको इनका भी थोड़ा थोड़ा नॉलेज एटलीस्ट होना चाहिए। इसीलिए class 9th में ये चैप्टर है, टेंथ में नहीं मिलने वाला एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ भी, है ना। टेंथ में आपको ये पशुधन भी नहीं मिलने वाला, पशुपालन भी नहीं मिलना, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। पशुपालन तथा कुक्कुट पालन के प्रबंधन प्रणाली में क्या समानता है? तो सुनो, पशुपालन तथा कुक्कुट पालन के प्रबंधन प्रणाली में कई सारी समानता है। अब वो क्या क्या है? पहला, उचित आवास सुविधाएं तथा उनकी नियमित सफाई की जाती है, बिल्कुल सही कहा है। दूसरा, कुछ बुनियादी स्वच्छता का निर्धारण जैसे स्वच्छ पानी हो गया, पौष्टिक भोजन, ये दोनों में समानता है। पशुओं के विस्तृत हवादार और रोशनदार युक्त स्थान में रखा जाता है, बिल्कुल ये भी दोनों में समानता है। सही समय पर रोगों की रोकथाम और उनका इलाज जो है सुनिश्चित किया जाता है, ये दोनों ही इसमें क्या है, समानता है। अगर मैं पशुपालन की बात करूं, कुक्कुट पालन के प्रबंधन प्रणाली की बात करूं, देखो एक बात बताओ, भले ही एक जीव को पाला जा रहा है किसी न किसी पर्पस से, लेकिन वो उससे जो आपको आउटपुट चाहिए वो आउटपुट तभी मिलेगा जब वो भी एक ऐसे जगह पर रह रहा हो, वो पशु भी एक ऐसे जगह पर रह रहा हो जहाँ पर रोग हो ना हो। भाई ऐसा ना हो कि वो जिस जगह पर रह रहा हो बहुत गंदगी हो, तरह तरह के वहाँ रोग हो, वायरस हो, बैक्टीरिया हो, तो वो सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, वो ज़िंदा नहीं रह पाएगा, है ना। वो मानव की कैटेगरी में नहीं हो, ह्यूमन की कैटेगरी में नहीं है, है वो एक पशु की कैटेगरी में, जानवर की कैटेगरी में। सो उसे भी थोड़ा सा सफाई का ध्यान रखना होता है, उसके भी आहार का ध्यान रखना होता है। आप उसे अच्छा खाना नहीं खिलाओगे तो आपको जो रिजल्ट चाहिए वो भी आपको अच्छा नहीं मिलेगा। सो एक अच्छे रिजल्ट के लिए इनका भी ध्यान रखना क्या होता है, आवश्यक। सो पशुपालन तथा कुक्कुट पालन के प्रबंधन प्रणाली में निम्नलिखित समानता है और वो क्या है, तो ये मैम ने आप सभी को यहाँ पर बता दी। चलिए अगला क्वेश्चन आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आगे की तरफ बढ़ते हैं। ब्रूलर तथा अंडे देने वाले लेयर में क्या अंतर है, इनके प्रबंधन के अंतर को भी क्या करें भाई, स्पष्ट कीजिए। सबसे पहले तो इनके बारे में बात करें, जैसे ब्रूलर और अंडे देने वाले लेयर में डिफरेंस क्या होता है, इसके प्रबंधन के अंतर को हमें यहाँ पर क्लैरिफाई करना है, इनके अंतर को स्पष्ट करना है।
सो लेयर अंडे के उत्पादन के लिए होते हैं, बिल्कुल सही बोला है। ये बेसिकली किसके लिए होते हैं अंडे के उत्पादन, जबकि ब्रोलर कुक्कुट मांस के लिए होते हैं, मुर्गी के मांस के लिए होते हैं। ब्रोलर की आवास पोषण तथा पर्यावरणीय आवश्यकताएं अंडे देने वाले लेयर से कुछ कैसी होती है, भिन्न होती है। ब्रोलर आहार में प्रोटीन तथा वसा प्रचुर मात्रा में होता है तथा विटामिन ए तथा विटामिन के की मात्रा भी अधिक रखी जाती है। ठीक है, अंडे देने वाले लेयर की तुलना में इन्हें जीवित रहने के लिए अतिरिक्त अतिरिक्त देखरेख की भी क्या होती है, आवश्यकता होती है। सो ब्रोलर तथा अंडे देने वाले लेयर में क्या अंतर है, इनके प्रबंधन के अंतर को भी स्पष्ट कीजिए। तो दोनों के प्रबंधन में अंतर तो होता है, इनके मैनेजमेंट में डिफरेंस तो है। हमने जान लिया कि लेयर जो है वो अंडे के उत्पादन के लिए प्रयुक्त होते हैं और जो ब्रोलर होता है वो कुक्कुट मांस के लिए होता है, मुर्गी के मांस के लिए होता है। और ब्रोलर की आवाज़ जो है वो पोषण तथा ब्रोलर का आवाज़ की आवाज़ पोषण तथा पर्यावरणीय आवश्यकताएं अंडे देने वाले लेयर से कैसी होती है, कुछ भिन्न होती है। ब्रोलर के आहार में प्रोटीन तथा वसा प्रचुर मात्रा में होता है। इनका जो आहार है उसमें इन्हें प्रोटीन और वसा प्रचुर मात्रा में मिलता है और मतलब इनके में ब्रोलर के आहार में प्रोटीन और वसा प्रचुर मात्रा में होता है और विटामिन ए तथा विटामिन के की मात्रा भी अधिक रखी जाती है और अंडे देने वाले लेयर की तुलना में उन्हें जीवित रहने के लिए ज़्यादा देखभाल की आवश्यकता होती है। चलिए, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, मछलियाँ कैसे प्राप्त करते हैं? सो, क्या मछली भी आ, अगर हम बात करें पशुपालन का एक हिस्सा है, जहाँ पशुओं को पाला जा रहा है, कई तरीके के पालन हो रहे हैं, जैसे अभी हमने देखा कुक्कुट पालन होता है, है ना, फिर मधुमक्खी पालन भी होता है, तो क्या ऐसे ही मछली पालन भी होता है? बिल्कुल भी, जहाँ मछलियों को पाला भी जाता है। देखो दो तरीके से इसको, मतलब मछलियों से हमें दो तरीके के फ़ायदे होते हैं। पहली बात तो मछलियों से क्या फ़ायदे होते हैं, तो लोग मछलियों को खाते हैं। अब ये व्यवसाय की दृष्टि से भी अच्छा है, यानी कि बिजनेस के पर्पज से भी अच्छा है। कैसे अच्छा है? क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं पता है, मछलियों का संवर्धन करते हैं, है ना। कुछ लोग मछलियाँ पकड़ते हैं और कुछ लोग इसको संवर्धित करते हैं, तो दोनों ही तरीके से मछली पालन किया जाता है, है ना। तो मछलियाँ प्राप्त कैसे करते हैं? एक तो मछली को पकड़कर और दूसरा मछली को संवर्धन करके। देखो कुछ इस तरीके से मछली पालन होता है। आसान तो ये भी नहीं है, क्योंकि कोई भी काम आसान नहीं होता, है ना। हमें ऐसा लगता है कि यार हमारा ही काम डिफिकल्ट है। जैसे मैं जनरली कुछ नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के जैसे बच्चों से बात करती हूँ ना, तो फिर वो लोग कहते हैं मैम बस हमारे हमारे जीवन में यही लिखा है क्या? तो फिर मैं बोलती हूँ भाई हम भी उस दौर से गुजरे हैं, निकले हैं, क्योंकि तुम लोगों को ऐसा लगता है ना कि हम कब घूमेंगे, हम कब बाहर जाएंगे, हमें कोई कब रोकेगा टोकेगा नहीं, जैसे भैया दीदी को नहीं रोकते टोकते। तो एक टाइम तुम्हारा भी आएगा इन सब चीज़ों का, अभी वो नहीं है। जब हम लोग भी छोटे थे, नाइन्थ में थे, टेंथ में थे, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ तक भी, इवन फर्स्ट ईयर तक भी ऐसी कोई परमिशन नहीं थी कि बस मुँह उठाया और निकल लिए, है ना। तो ये एक ऐसा टाइम होता है जहाँ पर हमारा पूरा फोकस हमारी स्टडी होती है। यहाँ अच्छा कर जाओगे ना तो आगे फिर पढ़ाई के साथ साथ घूमना फिरना सब कर पाओगे। यहाँ अच्छा नहीं करोगे तो आगे लंबा स्ट्रगल होगा। अब तुम देख लो तुम्हें क्या चूज करना है, हैं? तो देखो, मछली प्राप्त करने की दो विधियां होती हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि व्यवसाय की दृष्टि से भी अच्छा होता है, बिजनेस के पर्पज से भी, आर्थिक रूप से भी अच्छा होता है। कैसे? क्योंकि हमारे यहाँ मछलियों को पकड़ा भी जाता है और मछलियों का संवर्धन भी किया जाता है। सो मछली पकड़ना ये प्राकृतिक स्रोतों से मछली प्राप्त करने की एक प्रोसेस होती है और मछली संवर्धन ये मछली पालन की प्रणाली है और मछली संवर्धन समुद्र तथा ताजे जल के पारिस्थितिक तंत्रों में किया जाता है। और हमारे यहाँ मछली संवर्धन में कई सारी तकनीकों का भी प्रयोग किया जाता है। जैसे आगे आपको मिलेगा भी, जहाँ हम एक ही जगह पर कई सारी मछलियों को आपस में रखते हैं और फिर वो जो है उनका संवर्धन किया जाता है। क्या ये चीज़ पॉसिबल है कि एक ही जगह पर कई सारी मछलियाँ सर्वाइव कर सकती हैं? बिल्कुल कर सकती हैं। क्यों कर सकती हैं? क्योंकि उनका आपस में किसी तरह का बेटा कोई कंपटीशन नहीं होता। इनका आपस में किसी भी तरीके का कोई कंपटीशन नहीं होता। ये एक दूसरे से लड़ती भिड़ती नहीं है खाने को लेकर, रहने को लेकर। एक का तरीका अलग है तो दूसरे का अलग है, एक का आहार अलग है तो दूसरे का आहार का तरीका कैसा होगा, डिफरेंट। एक कोई खा रहा होगा तो दूसरा उसके पीछे, दूसरी जो है वो उसके पीछे भागती हुई नहीं आएगी। जैसे मछली, मिश्रित मछली संवर्धन के क्या लाभ है, चलो इसे समझते हैं, इसके बारे में जानते हैं। आते हैं आंसर की तरफ कि भाई मछली संवर्धन के लिए निम्नलिखित लाभ हैं। क्या है मछली संवर्धन के लिए लाभ? तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला, मिश्रित मछली संवर्धन में देशी तथा विदेशी मछलियां पाई जाती हैं। बिल्कुल सही, इसमें हर तरीके की मछलियां बेटा आपको मिल जाएंगी, चाहे वो देशी हो चाहे वो विदेशी हो। इसी के साथ ऐसे तंत्रों से अधिक मात्रा में मछली प्राप्त होती है। क्यों? क्योंकि एक ही तालाब में पता है पाँच से छः, पाँच या छह प्रकार की जातियों को बढ़ाया जा सकता है। मिश्रित मछली संवर्धन मतलब क्या, जहां एक ही स्थान पर पाँच से छह तरीके की जातियों की मछलियों को रखा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम ऐसा करने में इनकी आपस में लड़ाई नहीं होती होगी, फूड के लिए लोग फाइट नहीं करते होंगे, कंपटीशन नहीं रहता होगा, तो बिल्कुल नहीं रहता है। जैसे हमारे यहाँ फसलों में अंतरा फसलीकरण होता है और एक फसल एक ही स्थान पर दो फसलों को उगाया जाता है। हमारे यहाँ मिश्रित खेती भी होती है जहाँ कई सारी फसलों को उगाया जाता है। सो उसी तरह से हमारे यहाँ एक ही स्थान पर, एक ही तालाब पर पाँच या छह तरीके की मछलियों को आपस में रखा जाता है, साथ में रखा जाता है और ये अच्छे तरीके से जो है अपनी आने वाली पीढ़ी ऐसा कर सकते हैं, कई सारी मछलियों का निर्माण भी करती हैं या सही तरीके से मछली पालन भी हो जाता है। रीज़न क्योंकि इनका आपस में किसी तरीके से कोई कंपटीशन ही नहीं है, उन्हीं मछलियों को आपस में रखते हैं। सो, ऐसे तंत्र से अधिक मात्रा में मछली प्राप्त होती है और एक ही तालाब में बेटा पाँच या छह मछली की जातियों को बढ़ाया जा सकता है।
मछलियां एक स्थान पर रहकर पानी की अलग-अलग सतहों से भोजन प्राप्त करती हैं। अब क्या होता है, कुछ मछली मछलियां जो होती हैं सबसे पानी के ऊपर वाली सतह से, कुछ बीच वाली और कुछ बिल्कुल नीचे वाला जो सरफेस होता है वहां से भोजन को ग्रहण करती हैं। मछलियों में आहार के लिए कोई कंपटीशन नहीं है, कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होती है और तालाब में हर भाग में स्थिर आहार का ये उपयोग आसानी से हो जाता है। ओके, सो नाउ नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। ये वाला क्वेश्चन तो डन हो गया होगा ना, तो ध्यान से सुनो। मधु उत्पादन के लिए प्रयुक्त मधुमक्खी में कौन से ऐच्छिक गुण होने चाहिए? क्या बोला जा रहा है कि मधु उत्पादन मधु उत्पादन के लिए मधुमक्खी में कौन सी ऐच्छिक गुण होने चाहिए? सो, हमारे यहाँ जैसे कि आप सभी जानते हैं मधुमक्खी पालन होता है। मधुमक्खी पालन इसलिए होता है ताकि मधुमक्खी से हमें क्या मिल सके, शहद मिल सके। सो, मधु उत्पादन के लिए मधुमक्खी में कई सारे ऐच्छिक गुण होने चाहिए बेटा, जैसे अधिक मात्रा में मधु उत्पादन करती हो, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट कि डंक कम मारती हो, क्योंकि भाई ये कुछ इस तरीके से डंक मारती हैं कि व्यक्ति की जान भी जा सकती है और इवन चली भी जाती है। अब क्या होता है, देखो कितने बड़े बड़े इनके छत्ते होते हैं और जो जब इनके घर के पास भाई उनकी मेन चीज़ को अगर तुम हाथ लगाओगे जिसके लिए वो कहीं ना कहीं जिंदा है, जिस पर वो निर्भर है, आप उसका वो वही चीज़ लेकर चले जाओगे, वो तो गुस्सा होगी। और हज़ारों की संख्या में यहाँ पर ये होती हैं। अब कोई पर्सन जैसे ही मधुमक्खी के छत्ते को निकालने की या वहाँ से मधु निकालने की कोशिश करता है तो ये भाई उस व्यक्ति को काटने की कोशिश करती है। हालांकि वो पूरे सेफ्टी के साथ जाता है, बट फिर भी मैं आपको बता दूं कि अगर थोड़ी सी भी यहाँ पर लापरवाही हुई तो व्यक्ति की जान भी जा सकती है। तो एक पॉइंट इसीलिए इसमें ऐड किया है कि वो डंक कम मारती हो, कि रिस्क अगर हो भी तो व्यक्ति को कुछ ना हो पाए। निर्धारित छत्ते में अधिक समय तक रहती हो और तीव्रता से प्रजनन करती हो। क्लियर? तो ये मधु उत्पादन के लिए मधुमक्खी में ये सारे ऐच्छिक गुण तो बेटा होने ही चाहिए। एंड लास्ट के क्वेश्चन की तरफ आते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने, जो हमसे कहता है कि चरागाह चरागाह क्या है और ये मधु उत्पादन से कैसे संबंधित है। ध्यान से सुनेंगे, चरागाह फूलों की उपलब्धता को कहते हैं जिससे मधुमक्खी मकरंद तथा पराग एकत्र करती है। ये मधु उत्पादन से संबंधित होता है क्योंकि इससे मधु की कीमत तथा गुणवत्ता को निर्धारित किया जाता है। क्या किया जाता है? क्योंकि इससे मधु की गुणवत्ता और उसकी क्वालिटी जो है, उसकी कीमत है, उसको निर्धारित किया जाता है। दैट्स इट, आज के लिए इतना ही। यहाँ पर बेटा होता है आपके पाठ्यगत प्रश्नों वाला सेक्शन कंप्लीट। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। पहले ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप Magnet Brains के अदर प्लेटफॉर्म से भी जुड़ सकते हैं, जैसे Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp.
साथ ही साथ आप वाईटी पे हमारे सेशंस ले सकते हैं और एप्लीकेशन के थ्रू भी जुड़ सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू जुड़कर भी आप अपनी जो क्लासेस है वो हमारे चैनल पर आ, हमारी वेबसाइट पर अटेंड कर सकते हैं। ये है बेटा हमारे हिंदी इंग्लिश मीडियम के टॉप कोर्सेज, जहाँ CBSE board, delhi board, bihar board, UP board, mp board, rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English, ये सब कुछ करवाते हैं हम कवर। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ई नोट्स और ई बुक की जो लिंक है वो नीचे मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप ई नोट्स और ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं। सो, मिलेंगे अब हम हमारे नेक्स्ट सेशन में NCERT सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। प्यारे प्यारे से कमेंट करना नहीं भूलिएगा।